दोस्तों, MAHESHWARI RASOI में आज बनने वाला है एक बहुत ही क्रिस्पी, चटपटा और मज़ेदार नाश्ता, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है फ्रेंड्स। क्रिस्पी तो इतना है कि आप समोसे भूल जाएंगे और बनाना इतना आसान है कि आपको बहुत पसंद आएगा। और ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार स्टफिंग वाला है। ऑयल को काफ़ी कम एब्जॉर्ब करता है, उसके लिए आपको क्या ट्रिक लगानी है ये वीडियो में आगे बताएंगे। तो चलिए बहुत ही फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो अपने प्यारे प्यारे से कमेंट ज़रूर करें।
हाय गाइस, मैं कल्पना माहेश्वरी अपने चैनल MAHESHWARI RASOI में आप सभी का स्वागत करती हूँ।
बहुत ही आसान तरीके से इस चटपटे और क्रिस्पी नाश्ते को बनाने के लिए फ्रेंड्स हमें डो लगाना है। तो डो लगाने के लिए आपको मैदा की ज़रूरत होगी। 250 ग्राम जितना मैदा लिया है। आप मैदा को पहले थोड़ी सी देर के लिए यानी आधा पौन घंटे के लिए फ्रीज में रख दें। और इसी तरीके से आपको डालना है 3 टेबल स्पून जितना घी। घी को भी आप थोड़ी सी देर फ्रीज में रख दें और उसमें डाल दें आप टेस्ट के हिसाब से नमक। आपको घी भी ठंडा लेना है, मैदा जो लेनी है वो भी ठंडी लेनी है। और उसके बाद इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें। सिर्फ 1.5 से 2 मिनट आप दें तो आप देखेंगे कि आपका जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और पानी भी फ्रेंड्स हो सके तो आप थोड़ा सा ठंडा लें। जब इस तरीके से आप सारी चीज़ें ठंडी इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए वो तेल को बहुत ही कम एब्जॉर्ब करती हैं। और ये लीजिए डो लगकर तैयार है। रफली सा भी डो लगाया है। कवर किया, 10 से 15 मिनट के लिए साइड से रखा। और अब बनाएंगे मज़ेदार स्टफिंग। तो उसके लिए क्या किया, गैस ऑन करी, कढ़ाई रखी और कढ़ाई में डाल दिया 2 टेबल स्पून जितना सरसों का तेल। फ्रेंड्स, इसकी स्टफिंग अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप बिना भुने भी बना सकते हैं और अगर थोड़ा सा समय है तो भून के बनाइए। तो बस तेल में डाल दी हरी मिर्चें। उसके बाद मैंने ले लिए हैं 2 आलू। इसमें आपको जीरा, अजवाइन, राई कुछ भी नहीं डालना है, बस डायरेक्ट आलू डालिए। और जल्दबाजी में है तो बिना भुने बनाइए। और ये गए हरी मटर के दाने जिन्हें हल्का सा उबाल लिया है। प्याज खाते हैं तो ज़रूर डालिए। और बस अच्छे से मिक्स भर किया। बहुत ज़्यादा आपको इसे भूनना नहीं है, प्याज भी आपको कच्ची डालनी है तभी बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। तो इसमें मैंने डाला 1 टेबल स्पून जितना सूखा धनिया और उसके साथ ही आप इसमें ज़रूर डालिए ये होल वाला धनिया जो होता है, इसे हल्का सा क्रश करके टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्ची डाल दी। ये गया हाफ टी स्पून जितना गरम मसाला, हाफ टी स्पून जितना अमचूर पाउडर। और अब बारी है टेस्ट के हिसाब से नमक डालने की। और अगर आपके पास घर में पनीर रखा हुआ है तो आप इसमें पनीर डाल सकते हैं, चीज़ रखी है चीज़ डाल सकते हैं। और अगर पनीर चीज़ ऐसा कुछ नहीं है तो कोई इशू नहीं है। और ये देखिए मज़ेदार स्टफिंग तैयार है। फाइनल करिए थोड़ी सी भुनी हुई कसूरी मेथी और खूब सारे हरे धनिए के साथ में। स्टफिंग एकदम आसान तरीके से बनी है पर बहुत ही मज़ेदार बनके तैयार हुई है।
तो चलिए इसे कर लेते हैं अब थोड़ा सा ठंडा और जितने स्टफिंग ठंडी होती है जो हमने डो रखा था, उसे रखे हुए भी अब 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और डो ने खूब अच्छे से आराम कर लिया है। उसके आपको छोटे छोटे से पेड़े बनाने हैं, जैसे नॉर्मली पूड़ी के लिए बनाते हैं और उसके बाद आपको इसे बेलना है। जैसे एक बड़ा पराठा बेलते हैं ना, थोड़ा सा पतला सा आपको बेल के तैयार करना है और ये लीजिए हमारा बड़ा सा पेड़ा पराठा बन गया है। तो ये मैंने ले लिया एक धारदार जो प्लेट्स होती है ना, जिसमें इस तरीके से थोड़ी सी किनारी होती है। और ये देखिए एकदम राउंड में आपको इस तरीके से एक पराठा मिल जाएगा और इसी तरीके से आपको क्या ही पराठे बना लेने हैं। यानी जितने भी नाश्ते आप बनाना चाहते हैं उतने ही आप पराठे बनाकर तैयार कर लें। एक प्लेट ली जिसे थोड़ा सा डस्ट कर लिया सूखी मैदे के साथ में और उसमें हम इस तरीके से ये बिली हुई मैदे के पराठे, रोटी आप कुछ भी कह लिए रखते जाएँगे। Friends, ये नाश्ता बनाना बहुत ही आसान है, देखने में बहुत अच्छा लगता है और टेस्ट टेस्ट तो बहुत ही अमेजिंग होता है। और बस जो ठंडी मैदा वाला मैंने आपको तरीका बताया है उसकी वजह से ऑयल को भी काफ़ी कम एब्जॉर्ब करेगा। और ये लीजिए कुछ पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। साइडें जो आपकी निकलती जाएं आप उसे दूसरे आटे में मिलाते जाएं और जब ये बिलकर तैयार हो जाएं आपको उसमें पानी, घी, तेल, कॉर्नफ्लोर कुछ नहीं लगाना है, कोई सूखी मैदा डस्ट नहीं करनी है। एक पोर्शन मोड़ा, साइड से दूसरा और इस तरीके से दोनों साइडों से। और बीच में Friends आप देख ही रहे हैं कि आपको थोड़ी सी गैपिंग देनी है, एक दूसरे के ऊपर पार्ट नहीं आने चाहिए। उसके बाद जब आप पलटेंगे तो आपको एक इस तरीके से स्क्वायर में पेड़ा तैयार मिलेगा। तो चलिए एक पेड़ा तो तैयार हो गया, इसी तरीके से एक और बना लिया। बस बीच में आपको Friends थोड़ी सी गैपिंग ज़रूर रखनी है और उसके बाद हल्का हल्का सा टैप कर लें, क्योंकि अगर कोई एयर बबल्स वगैरह है या कहीं से अच्छे से नहीं चिपका है तो वो चिपक जाएगा। और ये लीजिए हमारे कुछ पेड़े तैयार हो गए हैं। अब बारी है फाइनली नाश्ता बनाने की। तो बस एक पेड़ा लिया, हल्का हल्का टैप किया और दो टेबल स्पून जितना मैंने स्टफिंग ले लिया है बिल्कुल सेंटर में रखी। और उसके बाद आपको लगाना होगा इसमें चारों तरफ अच्छे से पानी। इसमें आपको कोई मैदा का घोल, कॉर्नफ्लोर का घोल कुछ नहीं लगाना है, सीधा जो नॉर्मल पानी होता है ना बस वो लगाइए। दो साइडें उठाइए, अच्छे से चिपका दीजिए। इसी तरीके से दूसरी साइड भी उठाइए। और अब ये जो आपको खुली हुई किनारियाँ दिख रही हैं ना, इन्हें बिल्कुल इस तरीके से अच्छे से प्रेस करते जाइए। Friends कोई इशू नहीं है कि तेल में जाके खुल जाएगा, बस पानी अच्छे से लगा लेंगे ना तो आपका काम एकदम नीट एंड क्लीन होगा। और अब ये जो साइड है इन्हें थोड़ा थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए Friends, डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया आता है। उसके बाद हल्का सा प्रेस कर दें। और आप चाहते हैं थोड़ी सी और डिज़ाइनिंग करना तो आप एक फॉग ले लें और उसमें किनारों में हल्का हल्का सा इस तरीके से प्रेस कर दें, डिज़ाइन भी अच्छा आ जाएगा और सिक्योर भी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। तो चलिए एक नाश्ता तो बनकर तैयार हो गया है।
इसे किया साइड से एक और बना लेते हैं। बिल्कुल अच्छे से पानी लगाया, साइडें उठाई, अच्छे से सिक्योर किया चारों साइड से। और ये जो खुली हुई किनारियाँ इन्हें बिल्कुल अच्छे से उंगलियों से और अंगूठे से आप सिक्योर कर लें। और ये लीजिए हमारा एक और नाश्ता तैयार हो गया है, हल्का सा प्रेस किया और फॉग लेके फिर से डिज़ाइन बना लिया Friends, है ना बनाना बहुत ही आसान। और ये लीजिए कुछ नाश्ते बनकर तैयार हो गए हैं। आप Friends, आप इसे समोसा कह सकते हैं, थोड़ा नए डिज़ाइन में, कचौड़ी कह सकते हैं थोड़े नए डिज़ाइन में। तो आप इसे जो भी नाम देना चाहते हैं आप इसे दे सकते हैं। और उसके बाद मीडियम गर्म ऑयल में हम एक एक करके अपने के कुछ नए तरीके की कचौड़ियाँ डालते जाएंगे। और डालने के तुरंत बाद आप इसे टच ना करें, थोड़ा थोड़ा ऑयल लें, ऊपर डालते जाएं। जब इस तरीके से ऑयल डालते हैं ना तो ये बहुत ही अच्छे से फूल कर तैयार होते हैं। और उलट पलट कर आप इन्हें जब तक सेकें जब तक इस पर थोड़ा सा लाइट ब्राउन कलर ना आ जाए, बहुत ही अच्छे से सिक कर तैयार होंगी। और ये देखिए हमारा नाश्ता ऑलमोस्ट सिक कर तैयार हो चुका है। और मुझे सेकने में लगे हैं Friends करीबन सात से आठ मिनट, बहुत ही अच्छे से फूल चुका है, देखने में बहुत बढ़िया लग रहा है। और टेस्ट तो आपको पता ही है कि बहुत बढ़िया आना है। तो चलिए अब कर लेते हैं इसे डिश आउट। मैंने तो इसे सर्व किया है हरे धनिया की चटनी टमाटो केचप के साथ में। आप इसे सिर्फ चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, दही के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है। मैंने कहा ना ये ऑयल को बहुत ही कम एब्जॉर्ब करेगा। तो चलिए नैपकिन वाला टेस्ट भी कर लिया, तो आप देख सकते हैं नैपकिन एकदम साफ़ है और नाश्ता बना है बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार। स्टफिंग बहुत ही टेस्टी बनके तैयार हुई है। तो चलिए अब मैं तो कर लेती हूँ इसे टेस्ट। में भी बहुत अच्छा है, देखने में भी अमेजिंग है। तो मुझे उम्मीद है आप लोग इस रेसिपी को एक बार इस तरीके से ज़रूर।